जय हिंद दोस्तों तो कैसे हैं आप लोग? तो आज मैं बात करने वाले हैं National T-20 Cup के बारे में। तो इस लीग का मैच नंबर थर्टी होने वाला है, जो कि नॉर्दर्न वर्सेस खैबर पख्तूनख्वा के बीच में खेला जाएगा आज रात आठ बजे। आपको पता ही होगा ये पाकिस्तानी लीग है, तो इस लीग का मैच नंबर थर्टी आज खेला जाएगा आठ बजे दोस्तों। तो मैं इसी मैच की पाँच टीम की कॉम्बिनेशन आपको इस कंप्लीट वीडियो में देने वाला हूँ, जिसके मदद से आप हंड्रेड परसेंट विनिंग कर सकते हैं हेड टू हेड, एस एल और जी एल में दोस्तों। तो पूरे वीडियो में बने रहेंगे, हर एक टीम को अच्छे से देखेंगे और अच्छे से समझेंगे और फिर अच्छे से लगाएंगे, तभी आप हंड्रेड परसेंट विनिंग कर पाएंगे दोस्तों। तो पूरे वीडियो में बने रहना है दोस्तों। आपको जो मेरी पांच टीम की कॉम्बिनेशन रहेगी, एक टीम की कॉम्बिनेशन आपको हेड टू हेड की मिलेगी, एक टीम की कॉम्बिनेशन आपको एस एल की मिलेगी और तीन टीम की कॉम्बिनेशन आपको जी एल की मिलेगी। ये ऊपर वाले दो टीम, इनको भी आप लगा सकते हैं जी एल में। तो कुल मिलाकर पांच टीम होती है जी एल की। तो पूरे वीडियो में बनेंगे दोस्तों, तभी आप ये पांच टीम समझ में पाएंगे और हंड्रेड परसेंट विनिंग कर पाएंगे दोस्तों फैंटेसी ऐपों में। तो चलता हूँ, आपको पहली टीम दिखाता हूँ, उसके बाद दोस्तों आपको चार टीम में बना कर रखा हूँ वो दिखाऊंगा, पहली टीम में बनाकर दिखाता हूँ दोस्तों। तो पहली टीम जो मैं दूंगा वो हेड टू हेड की टीम रहेगी। आपको कीपर के सेक्शन में यहाँ पे देख रहे हैं दोस्तों, कीपर बैटिंग के सेक्शन, ऑलराउंडर के सेक्शन, बॉलिंग के सेक्शन में। तो मैं कीपर के सेक्शन से वन ले रहा हूँ, बैटिंग के सेक्शन से तीन, तीन ले रहा हूँ, ऑलराउंडर थ्री ले रहा हूँ और बॉलिंग फोर ले रहा हूँ, क्योंकि थोड़ा सा बॉलिंग और ऑलराउंडर अच्छा कर रहे हैं इस मैच में, इसलिए मैं बॉलर्स और ऑलराउंडर अच्छा ले रहा हूँ, ज़्यादा ले रहा हूँ दोस्तों। तो यहाँ विकेट कीपर सेक्शन में मैं मोहम्मद रिजवान को ले रहा हूँ। फोर्टी थ्री परसेंट लोग लिए, क्योंकि दोस्तों इनको पिछला मैच में शायद ये नहीं खेले थे, तो इनके जगह हैरिस खेले थे, तो हैरिस भी खेलेंगे और मोहम्मद रिजवान भी इस मैच को खेलेंगे। तो आपको यहाँ पे दोस्तों मोहम्मद रिजवान को अपने हेड टू हेड की टीम में रखना है। आप चाहें तो सोहेल नाजिर के साथ भी जा सकते हैं, मतलब आर नाजिर के साथ भी जा सकते हैं, लेकिन दोस्तों हेड टू हेड की टीम में इनको आप मत रखिए, मोहम्मद रिजवान के साथ ही आप जाइए, आपको फ़ायदा मिलते हुए दिख जाएगा। बैटिंग के सेक्शन में दोस्तों एच अली को मैं रख रहा हूँ, हालांकि ये भी पिछला मैच नहीं खेले थे तो इनको भी मैं रख रहा हूँ, आपको इस मैच में खेलेंगे। फ़र्क फ़खर जमा अभी का दोस्तों फाइनल अपडेट आई नहीं है, फाइनल, फाइनल अपडेट आएगी तो आप देख लीजिएगा, लेकिन फ़खर जमा को आप लेकर टीम बना सकते हैं। लेकिन दोस्तों इस मुकाबले में, मतलब इस लीग में ये अच्छा परफॉर्मेंस किए नहीं है, इसलिए मैं इनको अपने टीम में नहीं रख रहा हूँ दोस्तों। आप चाहें तो रख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। और चलते हैं दोस्तों, आप यहाँ पे एच अली, मैं यहाँ पे यू उमीन को नहीं रख रहा हूँ और मैं यहाँ पे दोस्तों एस फरहान को रख रहा हूँ, जो कि अभी तक पाँच सौ उनसठ उन पाँच सौ उनचास पॉइंट दे चुके हैं और एटी नाइन परसेंट लोग इनको अपनी टीम में रखेंगे और हंड्रेड परसेंट विनिंग प्लेयर है दोस्तों, विनर प्लेयर हैं जो आपको विनिंग करवा सकते हैं, तो बेस्ट प्लेयर है, इनको रखेंगे दोस्तों। एन नवाज को मैं रख रहा हूँ, दो सौ चौबीस पॉइंट अभी तक दे चुके हैं और सिक्सटी परसेंट लोग के टीमों में रहेंगे। और आपके यहाँ पे ए इमरान भी आपके लिए बेस्ट ऑप्शन रहता था, उनको भी रख सकते थे, लेकिन दोस्तों मैं तीन ही बैट्समैन के साथ जाऊंगा। अब चलता हूँ बॉलिंग के सेक्शन में, तो आप यहाँ पे दोस्तों सदाब खान के साथ भी जा सकते हैं, मैं इमाद वासिम के साथ जा रहा हूँ, इफ्तिखार अहमद के साथ जा रहा हूँ दोस्तों और एम नवाज के साथ जा रहा हूँ। हालांकि एम नवाज और एस खान, इमाद वासिम पिछला मैच नहीं खेले हैं, इस मैच में ये खेलेंगे। आपको फाइनल अपडेट मिल जाएगी टेलीग्राम पे, उसके लिए आप बेफिक्र रहेंगे।
अभी जब मैं जो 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 टीम दे रहा हूँ उससे जाएँ और एक दो चेंजेस होगी तो मैं अपडेट कर दूंगा आपको। बॉलिंग के सेक्शन में शाहीन अफरीदी, सोहेल तनवीर, एच रॉफ को मैं रख रहा हूँ दोस्तों, आप आई खान को भी रख सकते हैं और यहाँ पे मैं आसिफ अफरीदी को रख सकता हूँ। तो दोस्तों आप आई खान के साथ भी जा सकते हैं या फिर सोहेल तनवीर के साथ भी जा सकते हैं, वो मैं आपके ऊपर छोड़ रहा हूँ। लेकिन दोस्तों मैं यहाँ एच आरिफ और सोहेल तनवीर के साथ जा रहा हूँ, आप चाहे तो किन्हीं और के साथ भी जा सकते हैं। अब चलते हैं टीम प्रीव्यू कर लेते हैं। तो दोस्तों मैंने कप्तान यहाँ पे इफ्तिखार अहमद और वाइस कप्तान मैंने दोस्तों मोहम्मद रिजवान को बनाया है अपने हेड टू हेड की टीम में। आपके अपोनेंट में वाइस कप्तान एम नवाज या फिर इमाद वासिम या फिर एच अली हो सकते हैं या फिर दोस्तों एस फरहान भी हो सकते हैं। मैं थोड़ा सा रिस्क लेते हुए वाइस कप्तान एम रिजवान को बनाया हूं और कप्तान दोस्तों आपके अपोनेंट के वाले सेम ही रखेंगे हेड टू हेड की टीम में, तो ज़्यादा चेंजेस आपको नहीं करना, सिर्फ वाइस कप्तान आप चेंज कर सकते हैं। सेम टीम से जाएँ आपको फ़ायदा मिलेगा, हंड्रेड परसेंट विनिंग हो जाएगी दोस्तों। तो ये मेरी पहली टीम थी। अब चलते हैं दूसरी टीम की तरफ दोस्तों। तो दूसरी टीम की तरफ दोस्तों चलते हैं। ये मेरी दूसरी टीम है जिसको मैंने एसएल के लिए डिज़ाइन किया है, जहां पे मैंने एस फरहान को रखा है वाइस कप्तान, एन नवाज और ए इमरान को मैंने जगह दिया है, एम नवाज को मैंने कप्तान और सद्दाब खान को इस टीम में मैंने कप्तान मतलब रखा है और यहाँ पे जगह दिया है दोस्तों। सद्दाब खान भी एक दो विकेट ले लेते हैं तो आपके लिए बेस्ट हो जाएंगे। ऑलराउंडर ठीक है दोस्तों, ठीक ठाक खेल लेते हैं, बैटिंग भी बढ़िया कर लेते हैं, वो ध्यान में रखेंगे। और इधर के दोस्तों देख रहे हैं कि मैंने बॉलर्स ज़्यादा रखे हैं, तो वो ध्यान में रखते हुए दोस्तों ये टीम भी आपके लिए बेस्ट है। आपको तीन चार वाली जो लीग होते हैं वहाँ पे इस टीम से विनिंग हो सकती है, तो इस टीम के साथ जाएँ, आपको फ़ायदा मिलेगा। अगर कुछ चेंजेस करना चाहेंगे तो आप यहाँ पे दोस्तों वाइस कप्तान यहाँ पे सद्दाब खान को भी ट्राई कर सकते हैं। हालांकि दोस्तों थोड़ा सा रिस्की हो जाएगा बट आपके लिए फ़ायदेमंद हो सकता है, क्योंकि दोस्तों बहुत ही कम लोग इनको कप-, अपने टीम में रखेंगे और कप्तान और वाइस कप्तान तो बहुत ही रेयर केस में बनाएंगे। अगर ये लेंगे तो आपको एक तरफा विनिंग हो सकती है, वो ध्यान में रखकर अगर आप वाइस कप्तान बनाना चाहेंगे तो बना सकते हैं या फिर सेम टीम में जाएँ आपको फ़ायदा मिल जाएगा दोस्तों। अब चलते हैं तीसरी टीम की तरफ जो कि ग्रैंड लीग की टीम है। तो दोस्तों ये ग्रैंड लीग की टीम है जहाँ पे मैंने देख रहे हैं इमाद वासिम को वाइस कप्तान और कप्तान आसिफ अफरीदी को बनाया है। यहाँ पे दोस्तों आई खान को भी मैंने रखा है, शाहीन अफरीदी को भी मैंने रखा है दोस्तों। और इधर के देख रहे हैं तीन बॉलर मैंने रखे हैं और इधर के चार बॉलर हो जा रहे हैं। थोड़ा सा बॉलर प्रेफरेंस यहाँ पे मैंने टीम रखा है। हालांकि दोस्तों आपको इस टीम से फ़ायदा ज़रूर होगा। यहाँ पे दोस्तों आप फ़खर जमा को रखकर उनको भी वाइस कप्तान बना सकते हैं, जो कि मेरी अगली टीम होगी। वहाँ पर मैंने कप्तान रखा है फ़खर जमा को, वो ध्यान में रखेंगे दोस्तों। अगर वो खेलेंगे तो आपके लिए बेस्ट हो सकते हैं, चाहे तो रख लेंगे उनको भी अपनी टीम में। लेकिन दोस्तों ये टीम आपके लिए बेस्ट लग रही है, ये भी टीम आपको ग्रैंड लीग में लगानी है और साथ ही साथ दोस्तों एसएल में भी लगा सकते हैं, बट जीएल में ये टीम बहुत ही ज़्यादा निखर कर आएगी और काम करेगी दोस्तों। तो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट टीम है, इस टीम को आप लगाएं, आपको हंड्रेड परसेंट विनिंग हो जाएगी दोस्तों। अब चलते हैं चौथी टीम की तरफ। तो दोस्तों मेरी चौथी टीम है जहाँ पे देख रहे हैं मैंने कप्तान सद्दा कप्तान मैंने शाहीन अफरीदी को और वाइस कप्तान मैंने एस खान को बनाया है। और यहाँ पे मैंने बॉलर्स तीन रखे हैं इधर के और तीन बॉलर इधर के भी रखे हैं। और यहाँ पे देख रहे हैं दोस्तों मैंने फ़खर जमा को जगह दिया है। अगर फ़खर जमा नहीं खेलेंगे तो इनको आप रिप्लेस भी कर सकते हैं। हालांकि दोस्तों फाइनल अपडेट आई नहीं है, इसलिए मैं थोड़ा सा इनको रिस्क लेकर रख रहा हूँ अपने टीम में। आएगी फाइनल अपडेट तो मैं अपडेट कर दूंगा टेलीग्राम पे, उसके लिए बेफिक्र रहेंगे। तो इधर के तीन बैट्समैन, इधर के चार बैट्समैन हो गए, इधर के तीन बैट्समैन और तीन बॉलर, तो परफेक्ट कॉम्बिनेशन वाली टीम है। इसको भी आपको जीएल में लगानी है। और रिस्की मैंने यहाँ पे कप्तान और वाइस कप्तान में रखे हैं, तो वो ध्यान में रखेंगे दोस्तों। ये दो दो विकेट भी लेते हैं या तीन तीन विकेट भी लेते हैं तो आपके लिए फ़ायदेमंद और हंड्रेड परसेंट विनिंग टीम बन जाएगी दोस्तों। तो ये ध्यान में रखेंगे, ये आपके लिए जीएल की टीम है, तो सिर्फ इसको जीएल में ही लगाएं, इधर उधर ना लगाएं दोस्तों। अब चलते हैं लास्ट टीम जो कि आखिरी टीम है, जहाँ पे मैंने फ़खर जमा को कप्तान और वाइस कप्तान मैंने एच अली को बनाया है। अगर दोस्तों बैटिंग चलती है दोनों ही तरफ से, हालांकि दोस्तों इधर के बैट्समैन थोड़ा कम है, मतलब एच अली जो बैट्समैन है खैबर पख्तूनख्वा, उधर थोड़ा सा बैट्समैन कम है, आप चाहें तो ले सकते हैं, कोई दिक्कत है नहीं। आप चाहें तो दोस्तों सेम टीम से भी जा सकते हैं। तो यहाँ पे देख रहे हैं दोस्तों मैंने प्रेफरेंस किया है यहाँ पे फ़खर जमा के टीम को, तो ध्यान में रखेंगे दोस्तों ये टीम भी आपको ग्रैंड लीग में लगानी है, एसएल में नहीं लगानी है। यहाँ पे मैंने फ़खर जमा को कप्तान और वाइस कप्तान मैंने एच अली को बनाया है। तो देख रहे हैं दोस्तों अगर ये टीम आपके फ़खर जमा की टीम अच्छी काम करती है, अच्छी खेलती है इस इस मैच में, तो ये टीम आपको जिता सकती है हंड्रेड परसेंट जी एल दोस्तों। तो ये मेरी छठी पांचवी टीम थी जिसको आपको लगानी है। तो पूरी की पूरी टीम यहाँ पे कंप्लीट होती है दोस्तों। होप करता हूँ आपको पांचों टीम समझ में आई होगी। अगर समझ में आई तो वीडियो को लाइक करेंगे, शेयर करेंगे, सब्सक्राइब करेंगे और पांचों टीमों को मैंने जहां बोला है वहां पर ज़रूर लगाएंगे दोस्तों, आपको हंड्रेड परसेंट विनिंग हो जाएगी दोस्तों। आपको सिर्फ क्या करना है, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना अगर हंड्रेड परसेंट जीतना चाहते हैं हर मैच में। और दोस्तों हमारे टेलीग्राम ग्रुप में भी ज्वाइन हो जाना है, अगर इन पांचों टीमों में कोई चेंजेस होती है तो मैं वहाँ पर अपडेट आपको कर दूँगा दोस्तों। तो मिलते हैं अब नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।